में आप सबीक को इस सत्य गठना के बारे में बता निजा रहा हूं मेरे मित्र की पिता लाल सींग बैक में करम सारी थी और वे बूत प्रेत जैसी आत्माओं का बहुत मजाग उठाती वे कहते थे कि सेतान सक्य जैसी कोई चीज नहीं होती और वे हैं चाए रात हो या दिल जंगल हो या समसार हो या फिर कोई कब्रिस्तान नहीं वो जान बूज कर वहाँ पर गूंते रहते और बोलते थे कि देखो अगर कोई आत्मा होती तो हमको प्रेसान जरूर करती चाए सादू हो या फिर चाए मोलवी वो तुन लोगों की बातों का बहुत मज़ाग उड़ाते और उन्हें अभी तक कुछ नहीं हुआ था एक दिन वो दोफैर के समय अकेले बैक जा रहे थे तबी उनको एक चोराए पर निम्बू पेडा फूल और लाल कपड़ा रखा हुआ दिखा जिसके चारों और हल्दी का एक गेरा बनाया हुआ था और वो सोच में पड़ गया कि दोफैर में यहां ये सब समान किसने चड़ाया है और वो मस्तिक के मुड में साइकल के निचे उत्रे और हल्दी से बने हुए गेरे के अंदर से निम्बू लाल कपड़ा और मिठाई भी उठानी और वो साइकल पायर बैठकर हस्कते वे वे नास्ता मंगा कर खाने लगा और उनको याद आया कि मेरे पास निम्बू मिठाई भी रखी हुई है उन्होंने उसे भी खा लिया और जो लाल कपड़ा उठाया था उससे अपना हाथ पूछ कर पोड़े में फैक दिया और उनको कुछ भी नहीं हुआ जैसे जैसे दिन रात होने लगी वैसे वैसे उसका सिर्भारी होने लगा और वै घर आ गया रात में बारा बजते हैं उन्हें जोर जोर से कभी हस्ते और कभी रोते हुए या तक भी अपना कपड़ा फार देते या फिर अपना आपको केची या चाफू से चाहे गला चाहे हाथ भी काटने इकोसिस्टर एक दिन तो वैं इतना हाध कर दिये कि वैं अपने गले में फासी फंदा लगा कर खड़े हो गए तब उनकी पतनी ने उन्हें देख लिया और चुड़ाया और पूचने लगी अरे आपको क्या हो गया है जो आप ऐसी अरकते करने लग गई तो वैं कुछ ने गई फिर भी वैं उनको गलकोज की बहुत अच्दान ना चलू कर दिया दिरे दिरे कुछ दिन बेटे गई लाल सिंग की तब्यात मानुकेंस इनके मरीज से भी बहतर हो गई तब उनकी पतनी ने एक अगोरी बाबा को दिखाया और अगोरी बाबा इस समझ में सारी बात आ हां कि उन्होंने चार आस्तों पड़े समान को ठालिया था उसी का नतिज़ा है लाल सिंगी पत्रिन पुछा कैसे अब अगोरी में बताया इस चार आस्ते पर एक आदमी ने किसी जाड़ कूर कर उसकी आत्मा को आजाद किया और जैसे उसका सारा समान चड़ाग कर और पकड़ लिया बोली बाबा अब आपका ही सारा है अगोरी बाबा दुखी हो गए और बोले ठीक है पहले जाकर कुछ समान खरीद लाओ फिर में बताता है और तनी पूछा क्या लाओं फिर अगोरी ने बोला जैसे निम्बू सवा किलो मेठाई सवा मेटर लाल कप्रड और यह सब वपने पत्ती के हत्तों में लठा करवाद कर हमें देद दो जैसे अगोरी ने बताया और तनी वेशी किया अगोरी ने पूजा पर सपन करने के बाद एक पानी का लोटा लाल सिंगे चल तरफ गुमाल कर पी लिया और चले गे लाल सिंग दिन परती दिन से होने लेगे